बार्मेर के पीजी महाविद्याले पहले से ही व्याख्याताओं की कमी से जूंज रहा है ऐसे में तीन दिन पूरों पीजी महाविद्याले से एक साथ छे व्याख्याताओं की प्रती न्यूकती अन्य जगे करने पर शुकरवार को चात्रों का गुस्सा फूट पड़ा चात्रों ने महाविद्याले के मुख्य गेट पर ताला जड़ कर धरना देते हुए परदर्शन किया कई घंडों तक परदर्शन के बाद कोलिज प्रिशासन के आश्वासन पर धरना समाप्त किया और कोलिज का ताला खुला गया भाडमेर के राजकी इसनात्कुत्र महाविद्याले पहले से ही व्याखयतों की कमी से जूज रहा है ऐसे में तीन दिन पूरू पीजी महाविद्याले से एक साथ छेव वाख्यतों की प्रती न्यूक्ती अन्य जगे करने पर शुकरवार को छात्रों का गुशा पूट पड़ा छात्रों ने महाविद्याले के मुख्य गेट पर ताला जड़ कर धरना देती वे परदेशन किया कई घंटों तक परदेशन के बाद कॉलेज प्रशासन के आस्वासन पर धरना समार्थ किया और कॉलेज का ताला खोला गया दरसल जिले के कई ग्रामीन शेतरों में परदेश सरकार द्वारा महाविध्याले खोले गए हैं अलांकि इन महाविध्याले में कॉलेज शिक्षा द्वारा व्याखेताओं की न्यूकती अब तक नहीं की गई हैं ऐसे में इन महाविद्यालेव में परसाशनिक व्यवस्तात संबालने को लेकर राज की सनात कौतर महाविद्याले से समय समय पर व्याखेताओं की प्रत्युन्युक्ति इन नहीं महाविद्यालेव में कुछ समय के लिए की जाती हैं। इसी कड़ी में तीन दिन पहले ही राज की सनात को तर महाविद्याले के एक साथ अन्य महाविद्याले में कर दी गई इससे छात्र सक्ती भड़क उठी और शुकरवार को छात्रों को विरोध प्रदसिन करते हुए अपना आक्रोस जाहिर किया चात्रों ने पीजी कॉलेज के मुखे गेट पर ताला जड़ने के साथ ही धरना शुरू कर दिया इस दौरान चात्रों का कहना था कि कॉलेज में पहले से ही व्यक्यतों के पद रिक्त हैं और अब शत्र की शुरूआत ही हुई है ऐसे मच्छा व्यक्यतों की एक साथ प्रतिन प्रतिकों विद्यार्चियों के भाईशे पर कुठारा घात करार दिया। और लगातार अर्थ दो तीन मेने बाद में एक दो फिस्तन अंतन हो रही है।